सरकार से हम मांग कर रहे हैं, बिहार सरकार से ये मांग कर रहे हैं कि आप चांस की बात जो आप कर रहे हैं तीन चांस, उसको आप हटा दीजिए, पाँच चांस कर दीजिए या अनगिनत कर दीजिए। जब bpsc सिविल सेवा में अनगिनत चांस है तो फिर आप शिक्षक भर्ती में तीन चांस की बात क्यों कर रहे हैं? मैं सिविल सेवा में यानी bpsc सिविल सेवा में कोई चांस की बात ही अब नहीं है, अनगिनत चांस की बात है। चांस को अनगिनत कर दिया गया है, यानी जब तक आपकी उम्र सीमा, अधिकतम उम्र सीमा है, तब तक आप bpsc सिविल सेवा में शामिल हो सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं। तो फिर शिक्षक भर्ती में ये चांस की बात क्यों? नमस्कार दोस्तों, मैं दिलीप कुमार। दोस्तों, बीपीएससी टीआरई यानी शिक्षक भर्ती में तीन चांस की बात सातवें चरण की नियमावली जो शिक्षा विभाग के द्वारा जारी किया गया था उसमें कही गई थी, लेकिन इन तीन चांस की गिनती किस प्रकार की जाएगी इसके बारे में कुछ भी स्पष्ट नहीं कहा गया और अभी तक यह स्पष्ट नहीं हुआ है। हजारों शिक्षक अभ्यर्थी इस बात को लेकर परेशान है, वे जानना चाहते हैं कि आखिर तीन चांस की गिनती किस प्रकार की जाएगी। शिक्षा विभाग बिहार सरकार को चाहिए कि इस बारे में वो स्थिति स्पष्ट करे कि तीन चांस की गिनती कैसे की जाएगी। और हमारी ये मांग है कि तीन चांस क्यों, जब बिहार में सिविल सेवा में यानी bpsc सिविल सेवा में कोई चांस की बात ही अब नहीं है, अनगिनत चांस की बात है, चांस को अनगिनत कर दिया गया है, यानी जब तक आपकी उम्र सीमा, अधिकतम उम्र सीमा है, तब तक आप bpsc सिविल सेवा में शामिल हो सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं। तो फिर शिक्षक भर्ती में ये चांस की बात क्यों? सरकार से हम मांग कर रहे हैं, बिहार सरकार से ये मांग कर रहे हैं कि आप चांस की बात जो आप कर रहे हैं तीन चांस, उसको आप हटा दीजिए, पाँच चांस कर दीजिए या अनगिनत कर दीजिए। जब bpsc सिविल सेवा में अनगिनत चांस है तो फिर आप शिक्षक भर्ती में तीन चांस की बात क्यों कर रहे हैं? यहां भी आप अनगिनत चांस कर दीजिए, क्योंकि यहां तो और ज्यादा कॉम्प्लिकेशन है। आप देखिए कि तीन चांस की गिनती आखिर आप किस प्रकार करेंगे। हजारों ऐसे अभ्यर्थी होंगे जो टीआरई वन में सिर्फ वन टू फाइव का एग्जाम दिए होंगे, हजारों अभ्यर्थी ऐसे होंगे जो वन टू फाइव का भी दिए होंगे, नाइन टेंथ का भी दिए होंगे, इलेवन ट्वेल्थ का भी दिए होंगे। तो क्या उनका चांस, तीन चांस वही खत्म हो जाए हो गया? इस बारे में तो कोई स्थिति स्पष्ट नहीं किया गया। टीआरई टू में हजारों अभ्यर्थी ऐसे होंगे जो वन टू फाइव से लेकर ट्वेल्थ तक की परीक्षा दिए होंगे। तो आखिर आप किस तरह गणना करेंगे, आपको स्पष्ट कर देना चाहिए नियमावली में ही, जो कि अभी तक नहीं किया गया है। और क्या इस तरह से गणना होगी कि वन टू फाइव का तीन बार दे सकते हैं कोई अभ्यर्थी, फिर सिक्स टू एट के लिए भी तीन बार चांस उनको मिलेगा, नाइन टेंथ के लिए भी तीन बार मिलेगा, इलेवन ट्वेल्थ के लिए भी तीन बार मिलेगा, इस तरह गिनती होगी। या टीआरई वन में एक बार आप कोई भी परीक्षा दे दिए, चाहे वन टू फाइव का दिए या वन टू फाइव से लेकर ट्वेल्व तक दिए, तो एक चांस गिना जाएगा। इस तरह से आप गिनती करेंगे, किस तरह से गिनती करेंगे ये तो स्पष्ट किया जाना चाहिए था, लेकिन शिक्षा विभाग के द्वारा कुछ भी स्पष्ट नहीं किया गया। हम बिहार सरकार से ये मांग कर रहे हैं कि आप शिक्षक भर्ती में चांस वाली बात को हटा दीजिए और जिस तरह bpsc सिविल सेवा में अन, अनगिनत चांस की बात है, यानी कि जब तक अधिकतम उम्र सीमा है तब तक आप फॉर्म भर सकते हैं। उसी तरह BPSC टीआरई यानी शिक्षक भर्ती में भी आप चांस की बात को हटा दीजिए, अनगिनत चांस कर दीजिए। जब तक अधिकतम उम्र सीमा है तब तक अभ्यर्थी शिक्षक भर्ती की परीक्षा दे सकते हैं। ऐसा आप संशोधन नियमावली में कीजिए, क्योंकि हजारों अभ्यर्थी परेशान हैं। आप तो पहले हर साल शिक्षक की भर्ती निकालते नहीं थे, एसटीईटी हर साल निकालते नहीं थे, अब अचानक से आप कर दीजिए कि तीन चांस देंगे और जल्दी जल्दी आप एग्जाम ले लिए दो एग्जाम, तो ऐसे में तो अभ्यर्थी का नुकसान हो रहा है, लाखों अभ्यर्थियों का नुकसान हो रहा है। इसलिए हम बिहार सरकार से ये मांग कर रहे हैं कि शिक्षक भर्ती में तीन चांस वाली जो बात है उसको हटाया जाए और अनगिनत चांस की बात की जाए। जैसे बिहार में bpsc सिविल सेवा में जिस तरह से है उसी तरह से यहां भी अनगिनत चांस की बात की जाए, जब तक अधिकतम उम्र सीमा है तब तक अभ्यर्थी परीक्षा दे सकते हैं, ऐसी व्यवस्था की जाए।